अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, मैं हूं सरफराज और आप देख रहे हो SARFARAZ DAILY। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS limited के जून के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। तो रिसेंटली इस कंपनी ने अपने जून का क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंपनी ने अपने जून के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्मेंस दिया है और साथ ही साथ पॉजिटिव पॉइंट और निगेटिव पॉइंट्स क्या क्या हैं कंपनी के। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप रेगुलर अपडेट रहें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो इसे शॉर्टकट में मैजडॉक भी कहा जाता है, पूरा नाम है MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS limited. 556 rupees पर ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है और आज की डेट में 8.37% का पॉजिटिव रिटर्न कंपनी ने दिखाया है। चार्ट पैटर्न पे गौर करें तो एक हफ्ते के चार्ट पैटर्न में आप देख सकते हैं कंपनी ने एक हफ्ते के चार्ट पैटर्न में 20% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। वहीं अगर एक महीने का हम ग्राफ देखें तो एक महीने के ग्राफ में आप देख सकते हैं कंपनी ने 28% का अच्छा खासा रिटर्न दिया है। एक साल की बात कर लें तो एक साल की चार्ट पैटर्न में आप देख सकते हैं 101% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर हम पाँच साल का ग्राफ उठाकर देखें तो पाँच साल में कंपनी ने 198% का ग्रोथ दिया है। तो ऑब्वियस है कंपनी ने एफडी से ज़्यादा अच्छा ग्रोथ दिया है। मैक्सिमम की बात कर लेते हैं तो मैक्सिमम में भी 198% का ग्रोथ है। और देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे 2020 से ही इस स्टॉक का, तो यहाँ पर हम देखेंगे वैल्यूएशन टिकर टेप के अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 50.25 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 16.95 है। वहीं सेक्टर का प्राइस टू रेशियो 4.89 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो 2.68 है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि अंडर सेक्टर है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास जो है वो सबसे ज़्यादा होल्डिंग है और इस तरीके से देख सकते हैं प्रमोटर के पास 84% की होल्डिंग है सबसे ज़्यादा, और जो कि कोई भी प्लेज नहीं है, कोई भी गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड के पास भी ठीक ठाक होल्डिंग है 0.95% की, और वहीं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास 0.19% की होल्डिंग है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 2.47% की होल्डिंग है और रिटेल के पास है 11.55% की होल्डिंग। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि फॉरेन इंस्टीट्यूशन अपनी होल्डिंग्स को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। तो इसका मतलब सिंपल है कि उनको भी कुछ इसमें कंपनी का फ्यूचर लग रहा है, तभी वो अपनी होल्डिंग्स को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं यहाँ पर। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। वहीं अगर हम बात करें इनके रिजल्ट की तो according to screener dot in MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS limited का अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो यहाँ पर सेल्स 1396 करोड़ का जो इनका रेवेन्यू था, सेल्स था मार्च के क्वार्टर में, वो जून क्वार्टर में कन्वर्ट हो गया है 2230 करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 77 करोड़ का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो कन्वर्ट हो गया है जून क्वार्टर में 174 करोड़ का। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट 145 करोड़ का था इनका मार्च के क्वार्टर में, वो जून क्वार्टर में कन्वर्ट हो गया 217 करोड़ का। तो इस तरीके से कंपनी काफ़ी अच्छा जो है रेवेन्यू भी कमा रही है और साथ ही साथ कंपनी नेट प्रॉफिट भी बना रही है ठीक ठाक।
पॉजिटिव पॉइंट नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो नेगेटिव पॉइंट दो ही हैं। एक ये कि सेल्स ग्रोथ अच्छी नहीं चल रही है कंपनी की, और साथ ही साथ जो है कंपनी की अदर इनकम जो है वो बढ़ गई है। अदर इनकम का मतलब कंपनी जो है अदर इनकम से भी कमा रही है, तो ये दो नेगेटिव पॉइंट है। पॉजिटिव पॉइंट क्या क्या है? पॉजिटिव पॉइंट ये है कंपनी ने अपने कर्ज को कम किया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात होती है, और साथ ही साथ कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, यानी कि लगभग जो है कर्ज मुक्त है, कर्ज नहीं है। और कंपनी पर जब देनदारी नहीं होती है तो कंपनी के अच्छे परफॉर्मेंस के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं फ्यूचर ग्रोथ के। वहीं अगर हम बात करें तो हेल्दी डिविडेंड पे आउट किया है, डिविडेंड काफ़ी अच्छा दे रहे हैं अपने इन्वेस्टर को, और साथ ही साथ डेप्टर डेज को कंपनी ने इंप्रूव किया है, 85 डेज से 64 डेज कर दिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये सारे पॉइंट्स पॉजिटिव हो गए। ओवरव्यू देख लेते हैं कंपनी का ओवरव्यू जो है कैसा कंपनी का फाइनेंशियल ट्रेंड रहा है। तो फाइनेंशियल ट्रेंड अगर हम देखेंगे ओवरव्यू में तो अकॉर्डिंग टू टिकर टेप हम देख रहे हैं फाइनेंशियल ट्रेंड। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि 2019 से 2022 के बीच में जो इनका 5000 करोड़ का रेवेन्यू था वो कन्वर्ट हो गया है 6000 करोड़ के रेवेन्यू में। नेट प्रॉफिट जो इनका 0.53 थाउजेंड करोड़ का था वो मेंटेन रहा है और अप्रॉक्स 0.61 थाउजेंड करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा है। तो देखिए कम नहीं हुआ है, थोड़ा सा बढ़त हुई है। ओके, तो इस तरीके से अभी जो इनका फाइनेंशियल ट्रेंड है वो आप कह सकते हैं स्टेबल, आपको स्टेबिलिटी थोड़ा सा दिखेगी। वहीं अगर हम बात करें तो एक, इनके इंट्रिंसिक वैल्यू की, तो according to ticker tape dot in intrinsic value इस स्टॉक का अभी भी ठीक है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न इसने दिया है। डिविडेंड कंपनी उतना अच्छा सफिशिएंट डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन जैसा कि हमने स्क्रीनर की मदद से देखा कि डिविडेंड कंपनी अच्छा पे आउट कर रही है अपने इन्वेस्टर को, तो डिविडेंड भी अच्छा कंपनी दे रही है। एंट्री पॉइंट के लिहाज से स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है और ना ही कोई रेड फ्लैग है फिलहाल इस कंपनी पर अभी तक। तो ये थी मेरी video MAZAGON DOCK SHIPBUILDERS limited के जून के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बता दिया और नेगेटिव पॉइंट भी बता दिया है, तो अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक कीप लर्निंग कीप ग्रोइंग। खुदा हाफिज़, जय हिंद।